अयोग्धा में प्रभू शीराम के मंदर निर्मान के नीव का कारे तेजी से चल रहा है राम मंदर के नीव के लिए जमीन से 40 फूट नीचे कंक्रेट के लेर्श ढलने का कारे चल रहा है ऐसे 45 लेयर डालने के बाद 12 फिट ऊचे चबूतरे पर भवे राम मंदर के गर्भ ग्रह मंदप का निर्मान शुरू होगा राम मंदर की निर्ख के कारे के लिए जन्म स्थल पर जमीन से 40 फिट निशे तक बड़ी गहराई खुदाई की गई है इस खुदाई के बाद जन्म स्थल से निकले तमाम मूर्तियों और मंदर अफशीशों को समाल कर रख दिया गया है जमीन में 40 फिट की खुदाई राम मंदर की निव को मजबूत करने के लिए की गई है इस विशाल सर पर अब कंक्रीट के लेर्स बिचाने का काम चल रहा है 12 इंच मोटी लेर अब तक 4 लेर एक के उपर एक बिचाई जा जोकी है इन लेर्स की लंबाई 400 फिट और 300 फिट चुड़ाई है एक लेर्स जो करीब 12 इंच मोटी बिचाई जाती है उसको बिचाकर रोलर से दबाया जाता है जब ये लेर्स दबकर 10 इंच रह जाती है तब दूसरी लेर बिचाई जाती है ऐसी 40 से 45 लेर बिचाई जाएंगी तब 16 फूट उच्चे चबूतरे का निर्मान चुरू होगा जिस पर भवय राम मंदर के मुख्या गर्भ घ्रय और मंडप का निर्मान होगा माना जा रहा है कि भवय राम मंदर के निर्मान में 36 महने का वकत लगेगा ऐसे में दिसम्बर 23 से मार्च 24 के बीच भवय राम मंदर अजयुता में बनकर त्यार हो जाएगा ऐसे और वीडियो के लिए वीडियो को लाइक शेयर चैनलो को स्ब्सक्राइब जरूर करें जय श्री राम